हाथों पर रसाइनिक तत्वों से बने उत्पादों की जगह प्राकृतिक उत्पादों का उप्योग ज्यादा से ज्यादा करें हर्बल साबुन, बादाम सोप, एलोवेरा या ओलिव ओनिल से मिलकर बने पदार्थ की मात्रा वाले प्रोडक्ट हों जिससे हाथों पर नमी बनी रहेगी और हाथ रूखे होने से भी बचेंगे रात को सोते समय कोई अच्छी वराइटी का लोशन लगा कर सोए इससे आपके हाथ रूखे होने के साथ फटने से भी बच जाएंगे दिन में कम से कम दो बार मॉस्चराइजर क्रीम अपने हाथों पर जरूर लगाएं कपड़े और बरतन धोने से हाथों की नमी चली जाती है जो बाद में हाथ की तवचा फटने का कारण भी बनती है इस स्थिती से बचने के लिए आप हाथों में एक्सफोलिट और मॉस्चराइजर का उपयोग नियमित रूप से रोज करें शरीर के रूखे पन को दूर करने के लिए आप दिन भर में आठ से दस गिलास पानी पिएं इससे तवचा को नमी मिलेगी और हाथों की फटने की समस्या दूर होगी नीम्बू के साथ ग्लिसरीन और गुलाबजल को मिलाकर एक पैक तयार करें फिर इसे फ्रिज में रख लें जब भी कोई पानी वाला काम करें तो बाद में इस घर पर बने लोशन को लगा लें और हाथों की मसाज भी करें इससे आपके हाथ सुन्दर मुलायम और खुबसूरत बन जाएंगे